दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में प्रस्तुत है यूपी बोर्ड के आठवीं कक्षा की पुस्तक हमारा इतिहास और नागरिक जीवन का अध्याय दो, भारत में अंग्रेजी राज्य की स्थापना। ये टॉपिक आधुनिक भारत के इतिहास के अंतर्गत आता है। इसमें हम ये जानेंगे कि भारत में अंग्रेजी यानी ब्रिटिश शासन की स्थापना किस तरह से हुई, भारत को अंग्रेजों ने उपनिवेश क्यों बनाया, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और भारत के राजाओं या शासकों के संबंध कैसे थे, प्लासी और बक्सर का युद्ध तथा इलाहाबाद की संधियां और उसके प्रमुख प्रावधान कौन-कौन से हैं। दोस्तों ये वीडियो आठवीं कक्षा के छात्रों के साथ प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अध्याय के अंत में हम इस अध्याय से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को भी सॉल्व करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं यूपी बोर्ड की आठवीं कक्षा की पुस्तक हमारा इतिहास और नागरिक जीवन का अध्याय दो, भारत में अंग्रेजी राज्य की स्थापना। दोस्तों आप जान लीजिए, अंग्रेज, फ्रांसीसी और अन्य यूरोपियों की तरह भारत में व्यापार करने के लिए आए थे। अंग्रेज जो थे वो फ्रांसीसी, डच और जो डेन थे, इन तरह के व्यापारियों के साथ, यूरोपियों के साथ ये भारत में व्यापार करने के लिए आए थे। लेकिन धीरे-धीरे भारत में इन्होंने अपना राज यानी अपना शासन स्थापित कर लिया। इसके लिए उन्होंने कौन-कौन से तरीके अपनाए, इसको जानना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों देखिए, अठारहवीं शताब्दी में मुगल साम्राज्य की शक्ति जो है ये क्षीण हो रही थी। प्रांतीय और क्षेत्रीय शासक जो थे अपनी स्वतंत्र सत्ता उन्होंने ऐसे में स्थापित कर लिया था। इनमें कौन-कौन से राज्य महत्वपूर्ण थे? बंगाल यानी बिहार और उड़ीसा, अवध, हैदराबाद, मैसूर और मराठा प्रमुख थे, जो कि मुगलों की शासन सत्ता क्षीण होने के कारण इन्होंने अपना स्वतंत्र राज्य स्थापित किया था। मुगल बादशाह का नियंत्रण नाम मात्र का रह गया था और इस सदी में यूरोप में फ्रांस और इंग्लैंड के बीच विश्व में उपनिवेशों और व्यापार से ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा यानी लाभ कमाने के लिए कई वर्षों तक निरंतर युद्ध होते रहे। दोनों देशों के व्यापारी इतने अमीर हो गए थे कि अपने अपने देश के शासन में भी इनका बोलबाला था। यहाँ तक कि इंग्लैंड और फ्रांस के राजा अपने अपने देश की कंपनियों का पूरा समर्थन करते थे और उन्हें मदद देते थे। और ये क्यों होता था, इसका कारण क्या था? तो दोस्तों इसका महत्वपूर्ण कारण अधिक से अधिक लाभ यानी धन कमाने की इच्छा थी।
और उपनिवेश बनाना, तो सबसे पहले जानते हैं उपनिवेश या कॉलोनी क्या है। तो दोस्तों, उपनिवेश राज्य आ, किस तरह से किसी अन्य राज्य की उन्नति में सहायक होता है, इसको समझना जरूरी है। जब एक देश, उदाहरण के तौर पर इंग्लैंड को लीजिए, वहाँ के लोग किसी दूसरे देश जैसे भारत पर अपना वर्चस्व स्थापित करते हैं तो दूसरा देश पहले देश का उपनिवेश बन जाता है। पहला राज्य यानी जो उपनिवेश बनाता है वो दूसरे राज्य का सर्वे सर्वा मुख्य देश बन जाता है। मुख्य देश उपनिवेश राज्य के सभी संसाधन यानी रिसोर्सेज का उपयोग अपने हित और लाभ के लिए करता है, जिससे मुख्य देश यानी पहला देश उन्नति करता चला जाता है, जबकि जो उपनिवेश होता है यानी दूसरा देश अवनति की ओर चला जाता है। तो इस तरह से भारत जो है ब्रिटिश उपनिवेश रहा और भारत का आर्थिक पतन ब्रिटिश उपनिवेश का सीधा परिणाम था। एक टॉपिक है यहाँ पर, भारत को अंग्रेजों ने अपना उपनिवेश या कॉलोनी क्यों बनाया। देखिए, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति के दौरान कई प्रकार के कारखाने लगे थे। कारखाने यानी फैक्ट्री, जहाँ से बड़े पैमाने पर वस्तुओं का उत्पादन होता था। और इंग्लैंड भारत को केवल कच्चे माल की पूर्ति का साधन यानी जहाँ से उसके उद्योगों के लिए कच्चा माल प्राप्त हो सके उसको साधन बनाना चाहते थे। और साथ इंग्लैंड अपने यहाँ का बना हुआ सस्ता कपड़ा और दूसरा सामान भारत को ऊंचे दाम में बेचना चाहता था, जिससे वे भारत में बुना कपड़ा यूरोप में बेचकर मालामाल होते रहे। इसके अलावा वे भारत में कई ज़रूरी फसलें उगवाकर उन्हें दूर दूर बेचते थे। इसमें नील, पटसन, अफीम, गन्ना, चाय और कहवा था। और ब्रिटिशों ने व्यापार की ये सब चीज़ें लाने और ले जाने के लिए भारत के महत्वपूर्ण क्षेत्रों में रेल लाइन और सड़कें बनाई। इसके लिए वे लोहा, कोयला आदि खनिजों की खदानें खोदना चाहते थे और जंगल से लकड़ी का व्यापार करना चाहते थे। और ये सब करने के लिए उन्हें भारत में जगह-जगह अपने अधिकारी रखने और भारत के लोगों पर अपना नियंत्रण बनाने की ज़रूरत महसूस हुई और इसी कारण भारत को अंग्रेज़ों ने अपना उपनिवेश बनाया था। उपनिवेश में सीधा-सीधा जो आ, मतलब होता है कि एक धनी और संपन्न देश दूसरे देश के ऊपर अपना राजनीतिक और <coughs> एक प्रकार से आर्थिक अधिकार कर लेता है। और उपनिवेश जो देश होता है, उपनिवेश बनाए गए देश के संसाधनों का उपयोग वो अपने हित और लाभ के लिए करता है। औद्योगिक क्रांति या इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन क्या है, जो ब्रिटेन में फैला था, इंग्लैंड में, तो उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए चलाए गए विशेष अभियान को औद्योगिक क्रांति कहा जाता है। और सबसे पहले औद्योगिक क्रांति इंग्लैंड में हुई थी, जिससे उत्पादन बड़े पैमाने पर फैला था या बड़े पैमाने पर।
इस प्रक्रिया को, ये जो उपनिवेशीकरण और कैसे लाभ लिया जाता है, इस प्रक्रिया को समझने के लिए आप इस रेखाचित्र या डायग्राम की मदद ले सकते हैं। जैसे सबसे पहले भारत में कपास की पैदावार जो है, भारत में कपास की पैदावार हो रही है। यहाँ से भारत से कपास यानी कच्चा माल इंग्लैंड भेजा जा रहा है और इंग्लैंड से, इंग्लैंड के कारखाने में कच्चे माल से कपड़ा बनाया जा रहा है। उसके बाद आप देखिए कि इस कच्चे माल को अंग्रेज एजेंट भारतीयों को महँगे दाम में बेचते थे, यानी कपास या कच्चा माल हमारे यहाँ से उत्पादित होकर इंग्लैंड जाता था, वहाँ से कपड़ा बनकर फिर उसे भारतीय बाज़ारों में बेच दिया जाता था। लेकिन इसका दुष्प्रभाव ये हुआ कि जो भारतीय बुनकर थे ये विदेशी कारखाने का मुकाबला नहीं कर पाए। कारखाने में कपड़ा जल्दी बनता था, उसकी लागत कम आती थी, जबकि भारतीय बुनकर को हाथ से कपड़ा बनाने में काफ़ी समय लगता था। उसके कपड़े की बिक्री काफ़ी कम दाम में होती थी। इससे भारतीय बुनकरों की दशा और भी खराब होती गई थी। और आप जान लीजिए, ईस्ट इंडिया कंपनी अपनी नील, काफ़ी, चाय के बागान भारत में लगाती और इन फसलों को सस्ते दामों में खरीद कर अपने जहाज़ों से इंग्लैंड के कारखानों में भेज देती थी। अंग्रेज इंग्लैंड के कारखानों से तैयार माल जैसे कपास से कपड़ा, चाय से चाय पत्ती, नील के लिए कपड़ा रंगने के लिए तैयार नील, ये सब जहाज़ों के माध्यम से भारत और यूरोप में अधिक दाम पर बेचते थे। और उन्होंने व्यापार की ये सब चीज़ें लाने और ले जाने के लिए रेलवे लाइन, सड़क, दूरसंचार यानी यातायात और संचार के साधनों की व्यवस्था की। इससे व्यापार में तेजी आई और उनका दिन प्रतिदिन मुनाफा बढ़ता गया। ये सब करने के लिए उन्होंने भारत में अपने अधिकारी रखे और भारत पर अपना वर्चस्व कायम किया। यहाँ पर बच्चों से एक प्रश्न पूछा गया है कि आपकी समझ में मुनाफा या लाभ कमाने के लिए पैसों का उपयोग किस प्रकार करना ठीक होगा? घर में रखना, बैंक में जमा करना, सोना चांदी खरीदना या उद्योग में लगाना। तो देखिए, उद्योग में लगाना या इन्वेस्ट करना पैसों का या मुनाफा करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण है। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी और फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी व्यापार पर कब्जा करने के लिए एक दूसरे से लंबे समय तक लड़ते रहे और इसको हमने पहले अध्याय में भी पढ़ा है। एक कंपनी इस कोशिश में रहती कि दूसरे को भारत से खदेड़ कर निकाल दे। इसके लिए दोनों कंपनियाँ अपने अपने देश इंग्लैंड और फ्रांस से सैनिक बुलाने लगीं और इसका मेन मतलब यही था कि एक देश को या एक देश की कंपनी को ब्रिटिश चाहती थी कि फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी को देश से खदेड़ कर भारत के संपूर्ण व्यापार पर अपना अधिकार कर ले और फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी ब्रिटिशों को बाहर भगाकर जो है संपूर्ण व्यापार पर अपना अधिकार करना चाहते थे। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की ताकत बढ़ाने में लॉर्ड क्लाइव, लॉर्ड क्लाइव जो है ये गवर्नर था, इसका विशेष योगदान था। दूसरी ओर डुप्ले, डुप्ले ने फ्रांसीसी कंपनी का नेतृत्व किया था। बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप देख सकते हैं कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की ताकत बढ़ाने में लॉर्ड क्लाइव का और फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की ताकत बढ़ाने में वहाँ के गवर्नर डुप्ले का महत्वपूर्ण योगदान था। अब आइए देखते हैं भारत के राज्य और विदेशी कंपनियों की सेनाओं का जो है क्या स्थिति थी, क्या रवैया थी। यहाँ पर विदेशी कंपनियों और भारतीय राजा के बारे में दिखाया गया है कि ब्रिटेन जो है, ब्रिटेन यहाँ पर आप देखिए और फ्रांस, यहाँ पर विदेशी कंपनियाँ और भारतीय राजा क्या करते थे कि जो स्थिति थी, जो लाभ था, वो भारतीयों को आपस में लड़ाकर दोनों यहाँ पर अपना राज कायम करना चाहते थे या अधिक से अधिक लाभ कमाना चाहते थे। भारत के राजा और नवाब अपना अपना राज्य बढ़ाने में एक दूसरे पर हमला करते थे, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसमें उत्तराधिकार संबंधी युद्ध होता था। वे इन विदेशी कंपनियों की सहायता लेने में नहीं हिचकते थे। दोनों कंपनियाँ इन झगड़ों में अपनी टांगें अड़ाने लगी। अगर कंपनी किसी राजा या नवाब का साथ देने को तैयार हो जाती, अपनी सेना उसके लिए लड़ने भेज देती, तो उस राजा या नवाब की ताकत बहुत बढ़ जाती थी और यूरोपीय सेनाओं का बड़ा दबदबा हो गया। इसका कारण क्या था यूरोपीय सेनाओं के दबदबे का? तो यूरोपीय सेना के पास बेहतर नौसेना, तोपें और बंदूकें थी। यूरोपीय सैनिक नियमित अभ्यास, परेड और ड्रिल के साथ अनुशासित थे। इन विशेषताओं के कारण यूरोपीय सेना का पलड़ा भारतीय सेनाओं से भारी रहने लगा। राजाओं की सैनिक ताकत बढ़ाने के बदले में कंपनियाँ उनसे व्यापार की कई रियायतें ऐंठने लगीं। यूरोपीय कंपनियों के पास बंदूकें थीं जिससे बहुत तेज़ी से हमला किया जा सकता था, जबकि भारतीय तोप तोप और बंदूकों से अपरिचित थे। इनके पास तलवारें, भाले, बर्छी थे जो कि बंदूकों के सामने उतने कारगर नहीं थे। और राजा कंपनी को सैनिक सहायता के बदले में उन्हें बहुत धन देते थे। ये धन कंपनी के व्यापार के काम आता था और कई बार कंपनी राजा से उसके राज्य का एक बड़ा इलाका भेंट या उपहार में ले लेती थी, क्योंकि वो उसकी मदद की रहती थी। कहाँ पर? युद्ध के समय उस राजा के लिए युद्ध करती थी और एक बड़ा क्षेत्र जो है वो ले लेती थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, उस इलाके के गाँव शहरों से कंपनी लगान वसूल करती थी, जो क्षेत्र लेती थी और लगान से मिले धन से व्यापार करती थी और इस तरह मिले धन से कंपनी अपनी सेना का भी खर्चा चलाने लगी। तो देखिए कितनी अजीब बात है कि पैस ज़मीन हमारी, संपदा हमारी, संसाधन हमारे, लेकिन दो कंपनियाँ ऐसी आ गईं जो इन दोनों के आपसी फूट का लाभ उठाकर अपना हित करने लगीं।
भारत में जमीन लेकर इन कंपनियों ने अपनी अपनी कोठियां यानी व्यापारिक फैक्ट्रियां बनाई, उनकी किलेबंदी की और भारत में एक दूसरे से कई युद्ध लड़े। इनके द्वारा दक्षिण भारत के कर्नाटक क्षेत्र में 1746 से सत्रह के बीच तीन युद्ध लड़े गए लड़े गए, जिनको कर्नाटक युद्ध कहा जाता है। और आप जान लीजिए कि 1760 में एक वांडीवाश का युद्ध हुआ था। 1760 में वांडीवाश के युद्ध में फ्रांसीसी अंग्रेजों से परास्त हो गए और सिर्फ व्यापारिक कार्यों तक ही सीमित रहे, उनका राजनीतिक हस्तक्षेप पूरी तरह से समाप्त हो गया। कर्नाटक का पहला युद्ध 1746 से 1748 तक चला। कर्नाटक का द्वितीय युद्ध सत्रह सौ उनचास से सत्रह सौ चौवन तक चला और कर्नाटक का तृतीय युद्ध सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ तक चला था। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर एक चित्र है सेंट जॉर्ज फोर्ट, ये मद्रास का। यहाँ पर जलयानों को कैसे जो है इस बंदरगाह की तरफ आते हुए और व्यापार करते हुए दर्शाया गया है। राजाओं और नवाबों को अंग्रेजों से खतरा भी था। ये खतरा किस तरह का था? तो कंपनी को भेंट देने और उसकी सेना का खर्चा उठाने में भारतीय राजाओं पर बहुत बोझ बढ़ने लगा। राजा और नवाब व्यापार के खिलाफ नहीं थे, लेकिन वे अपने राज्य में किसी और की सैनिक ताकत नहीं बढ़ने दे सकते थे। उन्होंने कंपनी की सैनिक ताकत पर रोक लगाने की कोशिश की। अस्त्र शस्त्र, सैनिक बल और किलेबंदी के सहारे होने वाला व्यापार कोई साधारण व्यापार नहीं रहा। भारत के राजाओं और नवाबों को ये बात बड़ी खतरनाक लगी कि उनके राज्य में किसी दूसरे देश के लोग सेनाएं रखें, युद्ध लड़ें, किले बनाएं और अपनी सैनिक शक्ति की धाक जमाएं। वे कंपनी की दूसरी बातों से भी परेशान रहते थे। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत के राजाओं के राज्य से फ़ायदा उठाना जारी रहा और ये फ़ायदे किस तरह के होते थे इसको जानना ज़रूरी है। देखिए, पहला तो ये कि कंपनी के कर्मचारी अपना निजी व्यापार भी कर रहे थे। वे अपने माल को कंपनी का माल बता देते थे और कर नहीं चुकाते थे। इस तरह कंपनी तो धनवान हो रही थी, उसके कर्मचारी और अफसर भी निजी रूप से मालामाल होकर भारत से वापस लौटते थे। कई भारतीय व्यापारी और सेठ थे जो कंपनी के व्यापार में मदद करते थे। वे भी अपने माल को कंपनी का माल बताकर कर देने से बच जाते थे। कंपनी की आड़ में राज्यों में लूटपाट, धोखाधड़ी हो रही थी और कंपनी कारीगरों से जोर ज़बरदस्ती से बहुत कम कीमत पर माल खरीदने की कोशिश करती रहती, जिससे यहाँ पर लोगों का बहुत नुकसान हो रहा था। जो इलाके कंपनी को भेंट में मिले थे उनके किसानों से भी हद से ज़्यादा लगान वसूल करने की कोशिश रहती थी। जब राजा इन बातों का विरोध करते तो अंग्रेज उनसे लड़ पड़ते। उस राजा को हटाकर वे किसी ऐसे व्यक्ति को राजा बनाते जो उनके व्यापार के तरीकों पर रोक न लगाए और उनकी मनमानी चलती रहे। और इस तरह की घटना बंगाल में हुई थी।
आप देख सकते हैं यहाँ पर सत्रह सौ छप्पन में अलीवर्दी खां की मृत्यु होने के बाद उसका पौत्र सिराजुद्दौला बंगाल का नवाब बना। सत्ता संभालते ही उसे घरेलू और बाहरी शत्रुओं का सामना करना पड़ा। नवाब के इन विरोधियों को बंगाल के कुछ धनी सेठों का भी समर्थन प्राप्त था। अवसर पाकर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने नवाब के विरोधियों की साजिशों में भाग लेना आरंभ कर दिया। इस समय यूरोपीय कंपनियाँ शाही फरमान द्वारा दी गई व्यापारिक सुविधाओं का दुरुपयोग कर रही थीं। साथ ही कलकत्ता स्थित अपनी बस्तियों के किलेबंदी भी करने लगी थीं। जब सिराजुद्दौला को इसकी सूचना मिली तब उसने अंग्रेज व्यापारियों द्वारा की जाने वाली सैन्य तैयारियों पर प्रतिबंध लगाया और ऐसे में झगड़ा होना स्वाभाविक था। अंग्रेजों ने नवाब के आदेशों की अवहेलना की। इससे क्रुद्ध होकर नवाब ने अंग्रेजों के गढ़ कोलकाता पर आक्रमण कर उन्हें परास्त कर दिया। जब इस घटना का समाचार चेन्नई या मद्रास पहुंचा तब क्लाइव एक नौसैनिक बेड़े के साथ कलकत्ता पहुंचा। कलकत्ता पर अंग्रेजों का पुनः अधिकार हो गया। नवाब और अंग्रेजों के बीच अलीनगर की संधि 9 फरवरी सत्रह सौ सत्तावन को हुई और इस संधि के अनुसार कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा में बिना चुंगी दिए व्यापार करने का अधिकार प्राप्त हो गया। लेकिन क्लाइव इतने से संतुष्ट नहीं था। वो तो बंगाल में अंग्रेजी साम्राज्य स्थापित करना चाहता था, इसलिए क्लाइव ने नवाब के विरोधियों से साठ-गांठ शुरू कर दिया। नवाब का सेनापति मीर जाफर स्वयं बंगाल का नवाब बनना चाहता था। वो विश्वासघात करके अंग्रेजों से जा मिला। ये कहानी आप जानते भी हैं। अंग्रेजों ने मीर जाफर को बंगाल का नवाब बनाने और मीर जाफर ने अंग्रेजों को हर प्रकार की सुविधाएँ देने का विचार किया और ये बहुत बड़ा षड्यंत्र था भारतीय शासन में। इस षड्यंत्र में राय दुर्लभ, जगत सेठ और अमीचंद नामक व्यापारी भी व्यापारिक लाभ के लिए शामिल थे। और इस षड्यंत्र की योजना पक्की होते ही क्लाइव ने सिराजुद्दौला को एक कूटनीतिक पत्र लिखकर उस पर संधि की शर्तों को भंग करने का आरोप लगाया और इस संधि के उल्लंघन हेतु उसे दंडित करने के लिए वह एक बड़ी सेना लेकर बंगाल की राजधानी मुर्शिदाबाद की ओर चल पड़ा और इसका परिणाम प्लासी का युद्ध हुआ। प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन। इसके बारे में आइए जानते हैं प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन। तो जब नवाब को इसकी सूचना मिली तब उसने प्रतिरोध करने के लिए अपनी सेना के साथ क्लाइव के विरुद्ध कूच कर दिया। सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी के मैदान में सिराजुद्दौला और क्लाइव की सेनाएँ आमने-सामने हुई। नवाब ने अपने सेनापति मीर जाफर को अंग्रेजों पर आक्रमण की पहल करने को कहा, किंतु मीर जाफर निष्क्रिय खड़ा रहा। इससे सिराजुद्दौला को उसके विश्वासघात का आभास हो गया और वह षड्यंत्र से बचने के लिए लड़ाई का मैदान छोड़कर भाग गया। नवाब के भाग जाने से उसकी सेना में भगदड़ मच गई। अंततः नवाब को बंदी बना लिया गया और मीर जाफर के पुत्र ने उसकी हत्या कर दी। मीर जाफर को अंग्रेजों ने धोखा देने के पुरस्कार में बंगाल का नवाब बना दिया और मीर जाफर ने अंग्रेजों को बहुत सा धन और जागीर दी। मीर जाफर महत्वाकांक्षी तो था, किंतु वह स्वतंत्रतापूर्वक शासन नहीं कर सका।
उसने अनुभव किया कि अंग्रेज उसे मात्र एक कठपुतली की तरह नामधारी शासक के रूप में रखना चाहते थे। अंग्रेजों ने उसे अपनी सुनिश्चित आय का साधन बना लिया और उससे धन वसूलने लगे। कंपनी के एजेंटों और दलालों ने भ्रष्टाचार से आर्थिक लूट की कार्रवाई शुरू कर दी और इससे नवाब का खजाना खाली हो गया, वो आर्थिक संकट में पड़ गया। अंततः वह अंग्रेजों की बढ़ती मांग पूरा करने में असमर्थ हो गया। उनके आर्थिक शोषण और उत्पीड़न के फलस्वरूप किसानों तथा दस्तकारों में असंतोष हो गया और इस राजनीतिक और आर्थिक अव्यवस्था से ऊबकर वह अंग्रेजों से छुटकारा पाने का उपाय सोचने लगा। इस बीच 1760 ईस्वी में अंग्रेजों ने उसे गद्दी से उतारकर उसके दामाद मीर कासिम को बंगाल का नवाब बना दिया। अंग्रेजी सेना का खर्च चलाने हेतु उसको वर्धमान, मिदनापुर, चटगांव जिले अंग्रेजों को देने पड़े। तो देखिए किस तरह का असर होता है। मीर जाफर ने अपने नवाब सेना सिराजुद्दौला के साथ विश्वासघात किया नवाब का पद प्राप्त करने के लिए, लेकिन अंग्रेजों ने उसे भी कठपुतली बनाकर केवल अपना ही लाभ किया। मीर जाफर एक योग्य, मीर कासिम जो है मीर जाफर के बाद शासक बना, उसका दामाद था, वो एक योग्य शासक था। वो बंगाल की दशा को सुधारना चाहता था। उसने विद्रोही अमीरों का दमन किया, अपनी सेना में आवश्यक सुधार किए, मुंगेर में तोड़दार बंदूकों और तोपों को बनाने का कारखाना स्थापित कराया। सैन्य क्षमता बढ़ाने के लिए उसने सैनिक प्रशिक्षण के लिए यूरोपीय अधिकारी नियुक्त किए। उसने समरू नामक एक जर्मन को अपना सेनापति नियुक्त किया। उसने अंग्रेजों के व्यापार पर प्रतिबंध लगाने का साहस किया। अंत में अब क्या होना था, अंग्रेज अप्रसन्न होकर उसे, अंग्रेजों ने अप्रसन्न होकर उसे हटाने का निश्चय किया। मीर कासिम अंग्रेजों की नीयत से परिचित था, वह उनसे सावधान रहता था। अतः उसने अपनी राजधानी भी मुर्शिदाबाद से मुंगेर, जो आधुनिक बिहार में है, स्थानांतरित कर ली और उसकी किलेबंदी आरंभ कर दी। उधर अंग्रेज नाराज हो गए थे। उन्होंने प्रतिशोधात्मक कार्रवाई करते हुए अपने सैन्य बल के द्वारा मीर कासिम के विरुद्ध कदम उठाया और उसे गद्दी से हटाकर मीर जाफर को पुनः बंगाल का नवाब बनाने का निश्चय किया। मीर कासिम इस अपमानजनक व्यवहार से आग बबूला हो गया। उसने अपनी सेना संगठित किया और अंग्रेजों से लड़ाइयाँ लड़ी, लेकिन वो पराजित हुआ। वो भागकर अवध में शरण लेने को विवश हुआ। अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मुगल बादशाह शाह आलम के साथ अंग्रेजों के विरुद्ध उसने एक गठबंधन किया था। तो आप देख लीजिए बंगाल में किस तरह से अंग्रेजों ने जो है अपना महत्वपूर्ण शासन स्थापित किया प्लासी के युद्ध के बाद। और प्लासी का युद्ध भारतीय इतिहास में बहुत ही महत्वपूर्ण युद्ध माना जाता है, प्लासी का युद्ध जो था। और आप जानते हैं कि प्लासी का युद्ध 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को अंग्रेजों के सेनापति रॉबर्ट क्लाइव और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के बीच हुआ था। और इसमें अभी आपने पढ़ा कि नवाब अपने सेनापति मीर जाफर की धोखाधड़ी करने के कारण पराजित हुआ और अंग्रेजों ने अंत में इसका पुरस्कार देते हुए मीर जाफर को बंगाल का नवाब बनाया था।
तो बंगाल का जो राजधानी है पहले वो ढाका थी, उसके बाद मुर्शिदाबाद, फिर मुंगेर में जो है मीर कासिम के द्वारा ये राजधानी स्थापित की गई थी। आप जानिए दोस्तों, इसके बाद जो है अब बक्सर का युद्ध आता है जो सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी का है। प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन का, बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ का है। दोनों दोस्तों आप जान लीजिए, बक्सर का युद्ध अंग्रेज और मीर कासिम, अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय की सेनाओं के बीच संयुक्त रूप से हुआ था। और इसमें तीनों की संयुक्त सेना यानी मीर कासिम, यहाँ पर मीर कासिम है, इसके अलावा अवध का नवाब शुजाउद्दौला और मुगल बादशाह शाह आलम और ब्रिटिश की सेना से युद्ध हुआ, लेकिन सफलता अंग्रेजों को मिली। मीर कासिम युद्ध भूमि से भागने को विवश हो गया और अंग्रेजों ने एक बार फिर मीर जाफर को बंगाल का नवाब बना दिया। बक्सर के युद्ध का भारतीय इतिहास में बहुत महत्व है। अंग्रेजों की ये विजय, इस विजय से न केवल मीर कासिम की शक्ति छिन्न भिन्न हो गई, बल्कि अवध भी अंग्रेजों के सैन्य और राजनीतिक प्रभुत्व में आ गया। जहां प्लासी की जीत ने अंग्रेजों की आर्थिक स्थिति मजबूत की, वहीं बक्सर की जीत ने अंग्रेजों के पैर भारत में और मजबूत कर दिए। बक्सर के युद्ध के बाद क्लाइव ब्रिटिश गवर्नर बनकर भारत आया। उसने मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय और अवध के नवाब शुजाउद्दौला के साथ इलाहाबाद की दो संधियां की थीं। दोस्तों, और जो बक्सर का युद्ध हुआ था उसमें एक तथ्य और जान लीजिए कि इस युद्ध में अंग्रेज सेनापति हेक्टर मुनरो था। तो बक्सर के युद्ध के बाद जो इलाहाबाद की संधियां हुई उसके जो शर्तें थीं उनको देख लीजिए। इलाहाबाद की दो संधियां हुई थी। प्रथम संधि 12 अगस्त 1765 को और दूसरी संधि 16 अगस्त 1765 को। प्रथम संधि में मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय ने शाही फरमान द्वारा अंग्रेज कंपनी ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी प्रदान कर दी। वे इन प्रांतों से भू राजस्व वसूली के अधिकारी हो गए और मुगल बादशाह को 26 लाख रुपए की वार्षिक पेंशन अंग्रेजों ने देना स्वीकार किया। इलाहाबाद की द्वितीय संधि जो 16 अगस्त 1765 को हुई, इसमें कंपनी ने कड़ा और इलाहाबाद जिले अवध के नवाब से लेकर मुगल बादशाह को दे दिए। अवध का शेष भाग इलाहाबाद और कड़ा को छोड़कर अवध के नवाब शुजाउद्दौला को वापस कर दिया गया और नवाब ने कंपनी को 50 लाख रुपए युद्ध हर्जाने के रूप में दिए थे। तो इस तरह से क्लाइव ने बंगाल के नवाब से एक संधि की जिसके अनुसार बंगाल में द्वैध शासन की स्थापना की। इसके अंतर्गत प्रशासन का उत्तरदायित्व नवाब के कंधों पर डाला गया और राजस्व वसूली का अधिकार कंपनी ने अपने हाथों में ले लिया। यानी जो प्रशासन और उसमें समस्याएं थीं वो नवाब देखेगा, राजस्व वसूली यानी धन और अर्थव्यवस्था संबंधी जो अधिकार थे वो कंपनी के पास चले आए। तो इस तरह से भारत पर प्रभुत्व जमाने के लिए अंग्रेजों ने भारतीय सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक ढांचे पर अपना वर्चस्व स्थापित किया और भारत को अपना औपनिवेशिक राज्य बना लिया। आइए आगे देखते हैं कि अंग्रेजों के व्यापार के लिए भारत की क्या-क्या चीज़ें महत्वपूर्ण थीं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। अंग्रेजों से, अंग्रेजों के व्यापार के लिए भारत के लिए भारत की क्या-क्या चीज़ें महत्वपूर्ण थीं। पहला तो ये चुंगी कर में छूट और सामानों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने की छूट, जिससे उनका सामान दूसरों से सस्ता हो। उन्होंने व्यापार में मनमानी किया, भारतीयों को अपना सस्ता सामान बेचने, कंपनी का महंगा माल खरीदने, प्रतिद्वंदी यूरोपीय व्यापारियों को बाहर रखने, कंपनी का व्यापार भारतीय राजाओं की नीतियों से स्वतंत्र रहकर जारी करने के लिए मजबूर किया, बंदरगाहों के पास किलाबंदी करना, पट्टे पर प्राप्त स्थान का प्रशासन चलाना और अपने साथ लाए हुए सोने चांदी से भारतीय सिक्के ढालने की अनुमति क्षेत्रीय शासक से प्राप्त करना, इसके बदले क्षेत्रीय राज्य को बंदरगाह से प्राप्त चुंगी का आधा हिस्सा राज्य को देना, ये सब नीतियाँ थीं जो कि अंग्रेजों के व्यापार के लिए ये सारी चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण थीं। ब्रिटिश कंपनी भारत में राजनीतिक सत्ता स्थापित करने के लिए भारतीय राजाओं के साथ इन सब हथकंडों का इस्तेमाल बड़ी चतुराई के साथ करते हुए अपना राज्य बढ़ाती रही। और एक ऐसा समय आया जब अंग्रेज भारत के राजाओं और नवाबों को हटाकर खुद शासन चलाने लगे। समय-समय पर आवश्यकता अनुसार उन्होंने अपनी नीति में बदलाव किया, शर्तों को तोड़ा, भारतीय राजाओं पर आक्रमण किया, क्षेत्रीय राजनीति में दखलंदाजी की, राजाओं के साथ कुचक्र किया, फूट डाला, आपस में लड़ाया और इस तरह से कई अन्य तरीकों का इन्होंने निर्लज्जतापूर्वक प्रयोग किया। अंग्रेजी शर्तों के अधीन क्षेत्रीय राजाओं का कोष यानी जो खजाना था वो खाली होता गया। उन्हें राजकाज और विकास कार्यों को करना मुश्किल हो गया। राज्य की आमदनी अंग्रेजों के हिस्सों में जाती रही, खर्च की जिम्मेदारी राजा उठाते रहे और राज्य में जो जनता की स्थिति थी और भी कष्टकर होती रही और इस तकलीफ के लिए राजा जिम्मेदार ठहराए जाने लगे। इस स्थिति का कोई राजा विरोध नहीं कर सका क्योंकि उनमें अंग्रेजों के विरोध की शक्ति नहीं थी और न ही भारतीय राजाओं में आपस में एकता थी। और इसी स्थिति का फायदा उठाते हुए अंग्रेज एक एक कर समस्त क्षेत्रीय शक्तियों को कमजोर कर कठपुतली की तरह नचाते और अपने अधीन करते रहे। अंत में प्रमुख रूप से अवध, बंगाल और दिल्ली के शासकों पर ब्रिटिशों ने अपना अधिकार कर लिया और एक तरह से देखा जाए तो उत्तर भारत का बहुत बड़ा क्षेत्र ब्रिटिश सत्ता के अधीन आ गया था। तो दोस्तों ये था आज का अध्याय आठवीं कक्षा के इतिहास का अध्याय दो, भारत में अंग्रेजी राज्य की स्थापना। तो इनमें बंगाल जो है बहुत ही महत्वपूर्ण राज्य हुआ करता था और बंगाल का जो शासन था वो सिराजुद्दौला से छीनकर इन्होंने मीर जाफर को दिया। अपने लाभ के लिए इन्होंने तरह-तरह की नीतियाँ बनाई और प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन से अंग्रेजों की जो आर्थिक प्रतिष्ठा थी वो भारत में सिद्ध हुई। लेकिन सत्रह सौ चौंसठ का जो बक्सर का युद्ध हुआ था सत्रह सौ चौंसठ, इसमें अंग्रेजों ने मीर कासिम, अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेना को पराजित करके और अंग्रेज जो है भारत में आर्थिक और राजनीतिक दोनों रूप से अस्थायी शक्ति साबित हुए। आइए इस अध्याय में शामिल जो शब्दावली है उसको देख लेते हैं। फरमान, तो फरमान आदेश पत्र होता है। मुगल बादशाह द्वारा दिए गए आदेशों को फरमान कहते थे। इन पर शाही मोहर लगी रहती थी। दस्तक क्या था? तो भारतीय राजाओं द्वारा अंग्रेजी कंपनी को बिना कर दिए सामानों के आयात निर्यात में छूट के लिए पास या दस्तक यानी पास जारी करने का अधिकार कंपनी को मिला था। अब आइए बहुविकल्पी प्रश्नों पर, अभ्यास प्रश्नों पर आते हैं और यहाँ से आप इनको सही-सही अटेम्प्ट करिए। देखिए, प्लासी के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था आपको बताना है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा क्लाइव ने। मुर्शिदाबाद से मुंगेर अपनी राजधानी स्थानांतरित करने वाला बंगाल का नवाब कौन था? तो सही उत्तर मीर कासिम ग हो जाएगा। अगला प्रश्न अति लघुत्तरीय प्रश्नों में है। आप देखेंगे कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की ताकत बढ़ाने में किसका योगदान था? तो आपने पढ़ा है रॉबर्ट क्लाइव का विशेष योगदान था। रॉबर्ट क्लाइव का योगदान था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की ताकत बढ़ाने में। और दूसरा प्रश्न है कि ईस्ट इंडिया कंपनी नील, काफ़ी, चाय के बागान कहाँ लगाती थी? तो ये भारत में लगाती थी और ब्रिटिश उद्योगों के लिए यहाँ से कच्चा माल इंग्लैंड भेजा जाता था। अति लघुत्तरीय प्रश्नों पर आते हैं। प्लासी का युद्ध किसके बीच हुआ था? तो सही उत्तर है प्लासी का युद्ध क्लाइव, रॉबर्ट क्लाइव और नवाब सिराजुद्दौला के बीच हुआ था। बक्सर के युद्ध का महत्व बताइए। तो सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर का जो युद्ध था ये भारतीय इतिहास में बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्लासी की जीत ने अंग्रेजों की आर्थिक स्थिति मजबूत की थी, वहीं बक्सर की जीत ने अंग्रेजों के पैर भारत में मजबूत कर दिए थे। और यहाँ पर दीर्घोत्तरी प्रश्न है कि अंग्रेजों के व्यापार के लिए भारत की क्या चीज़ें महत्वपूर्ण थीं? तो एक जगह आपने देखा है कि चुंगी कर में छूट, सामानों के एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने की छूट ताकि सामान सस्ता रहे। व्यापार में उन्होंने मनमानी किया, प्रतिद्वंदी यूरोपीय व्यापारियों को बाहर किया और स्वतंत्र रहकर, अंग्रेज़ों से, भारतीय राजाओं की नीतियों से स्वतंत्र रहकर अपने हित में जो कार्य थे उनको जारी रखा। इन्होंने बंदरगाहों के पास किलेबंदी की और सोने चांदी से भारतीय राज्यों में अपने सिक्के जारी किए, क्षेत्र अनुमति प्राप्त की क्षेत्रीय शासकों से। इसके बदले क्षेत्रीय राज्यों को बंदरगाह से प्राप्त चुंगी का आधा हिस्सा राजा को देना था। और ब्रिटिश सत्ता, ब्रिटिश कंपनी भारत में राजनीतिक सत्ता स्थापित करने के लिए भारतीय राजाओं के साथ इन पर, इन इन तरह के तरीकों का इस्तेमाल करके बड़ी चतुराई के साथ उसने अपना राज्य और शासन बढ़ाया। और आगे चलकर एक समय ऐसा आया कि उन्होंने भारत के नवाबों और राजाओं को स्थानांतरित करके भारत का शासन अपने हाथ में ले लिया। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो यूपी बोर्ड के आठवीं कक्षा की पुस्तक हमारा इतिहास और नागरिक जीवन के इतिहास खंड का अध्याय दो, भारत में अंग्रेजी राज्य की स्थापना। इस अध्याय के सभी जो टॉपिक्स हैं उनको हमने अच्छे से पढ़ा, समझा और अध्याय के अंत में जो प्रश्न थे उनको भी हमने हल किया ताकि आप इस अध्याय को अच्छे से तैयार कर सकें। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो।